चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 121 के बारे में। क्या कह रहा है 121, ए किसी सामान को बी को 15% लाभ पर, बी इसी सामान को सी को 5% हानि पर बेचता है, तो आपको पूछ रहा है परिणामी रूप से लाभ या हानि का प्रतिशत कितना होगा, ये हमें बताना। तो पहले क्या है 15% का लाभ, आप चाहो तो इसको ऐसे कर सकते हो, मेथड फर्स्ट और सेकंड दोनों बता देता हूं मैं आपको। पहला मेथड क्या कहता है, 15% का लाभ मतलब 115 पर, फिर 5% की हानि मतलब 95%, ऊपर दो बार है तो नीचे 100 कितनी बार आ जाएगा, एक बार। इसकी वैल्यू निकाल लेंगे, ये 100 से जितना ज़्यादा होगा उतने का लाभ और ये 100 से जितना कम होगा उतने की हानि हम कह देंगे। एक तरीका तो ये हुआ, दूसरा क्या तरीका है वो भी देख लेते हैं। सेकंड मेथड, दूसरी विधि क्या है इसकी, देखिएगा। आपको कह रहा है कि ए बी को 15% लाभ पर, तो वही formula first second first into second upon कितना 100। तो फर्स्ट 15% का लाभ कह रहा है तो लाभ वाली वैल्यू को प्लस में लेकर चलेंगे और हानि वाली वैल्यू को माइनस में लेकर चलेंगे। हानि कितनी, 5% की, तो ये माइनस का 5, 15 और 5 का गुणा प्लस और माइनस का गुणा क्या होगा, माइनस। बस इसको सरल कर लेते हैं सिंपल। 15 माइनस 5 कितना, 10, ये माइनस ये गया कितना 20, फिर 15 बटा दो करेंगे तो हम देखेंगे कितना होगा, 7.5, ठीक है, और नीचे जीरो है तो 7.5 और नीचे जीरो है तो पॉइंट लगेगा, तो 0.75 हम कह देंगे। तो 10 में से 0.75 अभी और कम करना है तो 9.25 आ रहा है, तो आंसर तो 9.25% आ गया। लाभ का है या हानि का, प्लस में आ रहा है इसलिए लाभ का है, तो हम कह सकते हैं 9.25% जो है वो हमें क्या होगा, लाभ होगा, जो कि तीसरा ऑप्शन सही है। चलिए ये था 121। इसी 121 के साथ मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है हम बात कर रहे हैं रुक्मिणी पब्लिकेशन की प्लेटफॉर्म बुक के बारे में और उसमें हमारा चैप्टर चल रहा है Profit and Loss, जिसका लेवल 1 है और पार्ट नंबर है 13। एक क्वेश्चन कर चुके हैं, बात करते हैं दूसरे की। क्या कह रहा है दूसरा, देखिए। दिनेश ने किसी किताब को 8% हानि पर बेचा, यदि उसने इसे 120 रुपए अधिक में बेचा होता तो 7% का लाभ हो जाता। तो बताइए किताब का क्रय मूल्य क्या है। 8% हानि, इसका मतलब कितना, 92% में उसने बेचा, लेकिन अगर 120 रुपए अधिक में बेचता तो 7% का लाभ होता। 7% का लाभ मतलब 107%।
तो यहां से यहां मैं अगर प्रतिशत में अंतर देखूं तो कितने का है, तो ये आठ है और वो कितना है सात, तो ये हो गया पंद्रह प्रतिशत का। तो ये पंद्रह प्रतिशत का अंतर क्यों आ रहा है, क्योंकि रुपए एक सौ बीस रुपए बढ़ चुके हैं, उसी वजह से पंद्रह प्रतिशत भी बढ़ चुका है। तो मैं कह सकता हूं पंद्रह प्रतिशत रुपए में किसके बराबर है, एक सौ बीस के। एक प्रतिशत का मान क्या होगा, एक सौ बीस बटा पंद्रह। क्या हमें एक प्रतिशत के बारे में पूछा है? नहीं, हमें पूछ रहा है उसका क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस, मतलब सौ प्रतिशत का मान। एक का मान इतना है तो सौ का कितना होगा, सौ से गुणा कर लेते हैं। आठ बार कट रहा है, आठ का सौ से गुणा कितने रुपए आ रहा है, आठ सौ रुपए। तो इसका मतलब ऑप्शन आपका कौन सा, दूसरा बिल्कुल सही होगा, कॉस्ट प्राइस होगी एट हंड्रेड रुपये। चलिए बात करते हैं वन ट्वेंटी थ्री के बारे में। क्या कह रहा है एक सौ तेईस, देखिए एक व्यापारी किसी मेज को दस प्रतिशत हानि पर बेचता है, यदि उसने इसे पिचहत्तर रुपए अधिक में बेचा होता तो उसे पंद्रह प्रतिशत का लाभ हो जाता। ठीक है, यहां तक। इस मेज पर पच्चीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए इसका विक्रय मूल्य कितना होना चाहिए और मेज का प्रारंभिक क्रय मूल्य भी ज्ञात करना। ठीक है, दो चीजें पूछी है लेकिन ऑप्शन में एक ही वैल्यू है, तो देखते हैं क्या होगा। देखिएगा, एक व्यापारी किसी मेज को दस प्रतिशत हानि पर बेचता है, यदि उसने पिचहत्तर रुपए अधिक पे बेचा होता तो पंद्रह प्रतिशत का लाभ हो जाता। दस प्रतिशत की हानि मतलब कितने प्रतिशत पर बेचेगा, नब्बे प्रतिशत। यदि वह इसे पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचता है तो प्रतिशत में कितने पर बेच रहा है, एक सौ पंद्रह प्रतिशत पर। तो हम देख सकते हैं पहले नब्बे प्रतिशत में बिक रही थी, अब बिक रही है एक सौ पंद्रह प्रतिशत में, तो पहले से कितना प्रतिशत बढ़ चुका है, तो इसका मतलब यहां से यहां तक प्रतिशत में वृद्धि हो चुकी है पच्चीस प्रतिशत। तो ये जो पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है ये किस वजह से हुई है, क्योंकि रुपए पिचहत्तर बढ़ गए, तो हम कह सकते हैं पच्चीस प्रतिशत रुपए में किसके बराबर है, पिचहत्तर रुपए के बराबर। तो twenty five percent is equals to seventy five rupees, तो इस सेवेंटी फाइव रुपीज, तो एक प्रतिशत का मान देखें तो कितना आएगा, पचहत्तर बटा पच्चीस। लेकिन अगर कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य के बारे में बात करें तो क्रय मूल्य क्या होगा, सौ प्रतिशत, तो ये तो एक प्रतिशत का मान है, तो सौ का मान कितना होगा, सौ से गुणा कर लेते हैं। ये गया कितना, तीन, तीन का सौ से कितना, तीन सौ रुपए हमारा आंसर होगा। किस चीज के लिए, क्रय मूल्य के लिए। मेज का प्रारंभिक क्रय मूल्य भी ज्ञात करो, तो ये तो आया तीन सौ रुपए, लेकिन सवाल यहां पर दो पूछे गए हैं। दूसरा सवाल ये भी पूछा गया है कि यदि उसे पच्चीस प्रतिशत लाभ पर बेचे तो कितने रुपए में बेचा जाएगा, तो वो भी निकाल लेते हैं। कैसे, देखिएगा, हमारे पास क्रय मूल्य आ चुका है तीन सौ रुपए, पच्चीस प्रतिशत लाभ पर बेचना है तो इसका मतलब क्रय मूल्य तीन सौ है, पच्चीस प्रतिशत कमाना है तो तीन सौ के एक सौ पच्चीस प्रतिशत पर बेच दो, वो हम देख सकते हैं तीन सौ पिचहत्तर रुपए पर बिकेगा। तो हमारा जो दूसरा प्रश्न था कि पच्चीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए कितने में बेचेगा, तो उसका आंसर आ रहा है तीन सौ पिचहत्तर रुपए।
तो हमारा एक ऑप्शन ऐसा होना चाहिए था जिसमें ये दोनों ही वैल्यू हो, तो एक भी ऑप्शन ऐसा नहीं है। तो ये जो तीसरा ऑप्शन है इसको हम बना लेते हैं कॉमा थ्री हंड्रेड करके, तो हमारा ये तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। क्योंकि हमें क्या क्या पूछा था, हमें पूछा था प्रारंभिक क्रय मूल्य जो कि तीन सौ रुपये आया, और पच्चीस प्रतिशत लाभ पर बेचूं तो तीन सौ पिचहत्तर रुपये आया, जो कि ऑप्शन सी हम कर लेंगे। बाकी ऑप्शन मन से कुछ भी कर लेते हैं। ये लीजिए, इस तरह से हमने कर लिया, इसको कर लिया एक सौ पचास और इसको कर लिया चार सौ। अब हर एक ऑप्शन में दो दो वैल्यू मिल गई आपको, तो हमारी जो वैल्यू थ्री हंड्रेड और थ्री सेवेंटी फाइव है वो तीसरे ऑप्शन में मैच कर रही है, तो वो हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए बात करते हैं वन ट्वेंटी फोर के बारे में। क्या कह रहा है वन ट्वेंटी फोर, देखिए क्वेश्चन आपको कह रहा है एक सौ चौबीसवां, एक फेरी वाला अपने संतरों को दस प्रतिशत लाभ पर बेचता है, यदि वह प्रत्येक संतरे का मूल्य बीस पैसे बढ़ा दे तो होने वाला लाभ बीस प्रतिशत का हो जाता है। ठीक है, तो संतरे का क्रय मूल्य और प्रारंभिक विक्रय मूल्य बिल्कुल वही प्रश्न है जो पिछला था। जैसा कि मैंने कहा था दो चीजें पूछी थी तो हर एक ऑप्शन में दो वैल्यू होनी चाहिए थी, पिछले वाले में नहीं थी तो हमने लिख ली चारों ऑप्शन में दो वैल्यू, और जो हमारी दोनों वैल्यू जिस ऑप्शन में मिली उसको हमने सही कर लिया। अब यहाँ पर भी वही है, क्रय मूल्य पूछ रहा है प्रारंभिक और विक्रय मूल्य पूछ रहा है, तो निकालते हैं उसी तरीके से। दस प्रतिशत लाभ पर बेचता है, इसका मतलब एक सौ दस प्रतिशत पर बेचता है। फिर वो क्या करता है, बीस पैसे बढ़ा देता है तो उसका लाभ भी बीस प्रतिशत हो जाता है, इसका मतलब अब वो एक सौ बीस प्रतिशत पर बेचता है। तो पहले से अब प्रतिशत में कितनी वृद्धि हो गई है, दस प्रतिशत की वृद्धि हो गई है। तो ये दस प्रतिशत की वृद्धि हुई क्यों, क्योंकि बीस पैसे बढ़ गए। तो मैं कह सकता हूं दस प्रतिशत बीस पैसे के बराबर है, पैसे को रुपए में बदलना है तो सौ से भाग दे दो, काम चल जाएगा। तो दस प्रतिशत बीस पैसे के बराबर है, तो एक प्रतिशत किसके बराबर होगा, बीस बटा सौ, ये तो है ही है। दस प्रतिशत का मान इसके बराबर, तो एक प्रतिशत का मान किसका होगा, तो एक के लिए दस नीचे चला जाएगा, तो ये चला गया नीचे। ठीक है, कैंसिल होने के लिए कुछ है तो कर लेते हैं, लेकिन ये तो एक प्रतिशत का मान आया। हमें क्रय मूल्य देखना है जो कि सौ प्रतिशत होता है, तो सौ का मान निकालने के लिए सौ से हम कर लेंगे गुणा। ये डबल से ये डबल गया, ये गया, ये आए दो रुपए, लेकिन ऑप्शन तो पैसों में चल रहा है, तो रुपए को पैसों में बदलोगे तो सौ से गुणा करोगे तो दो सौ पैसे आएंगे। ये क्रय मूल्य आया है, ध्यान रखिएगा। तो ऐसे तो अगर ऑप्शन में नजर डालें तो एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें दो सौ पैसे हैं, तो इसका मतलब अगला जो दो सौ बीस पैसे विक्रय मूल्य है वो निकालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आंसर तो मिल चुका है। लेकिन हम अगर ऐसा देखें कि एक से ज्यादा ऑप्शन ऐसे होते जिसमें दो सौ पैसे होते, तो फिर दो सौ बीस पैसे जो कि विक्रय मूल्य है वो कैसे निकालते, उसको भी देख लेते। चलिए देखिएगा अगला एक और प्रश्न है इसी में, तो आपको पूछ रहा है विक्रय मूल्य क्या होगा, कौन सा प्रारंभिक, प्रारंभिक विक्रय मूल्य मतलब सबसे पहले तो दस प्रतिशत के लाभ की ही बात हुई थी, तो वो विक्रय मूल्य बताना है। क्रय मूल्य आया है दो सौ पैसे।
उस पर आप 10 प्रतिशत लाभ कमाओगे, इसका मतलब इसके 110 प्रतिशत पर बेचोगे तो मैं देख सकता हूं 220 पैसे हमारा क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य हो जाएगा, जो कि पहला ऑप्शन हमारा मैच कर रहा है। चलिए ये था फर्स्ट ऑप्शन 124 का। बात करते हैं नेक्स्ट 125 के बारे में। क्या कह रहा है 125, देखिए एक दुकानदार किसी कैमरे को 12 प्रतिशत लाभ पर बेचता है, यदि उसने इसे 240 रुपए कम में बेचा होता तो 7 प्रतिशत का ही लाभ होता। यदि इस कैमरे को 20 प्रतिशत लाभ पर बेचना है तो इसका विक्रय मूल्य कितना होगा। चलिए देख लेते हैं। 12 प्रतिशत लाभ पर बेचता है, इसका मतलब 112 प्रतिशत। यदि 240 रुपए कम में बेचता तो 7 प्रतिशत का ही लाभ होता, इसका मतलब 107 प्रतिशत। ठीक है, तो मैं देख सकता हूं 112 प्रतिशत से 107 प्रतिशत पहले से कमी आ गई है। कितने प्रतिशत की कमी आई है? 5 प्रतिशत। ये 5 प्रतिशत की कमी क्यों आ गई विक्रय मूल्य में? क्योंकि 240 रुपए कम कर दिए। तो मैं कह सकता हूं 5 प्रतिशत रुपए में किसके बराबर है? 240 रुपए के। ठीक है, यहां तक तो एक प्रतिशत कितना होगा? 240 बटा पांच। क्या ये एक का मान पूछा है हमें? नहीं, हमें तो पूछ रहा है विक्रय मूल्य है, तो पहले क्रय मूल्य तो निकाल ले। क्रय मूल्य निकालेंगे तो क्या होगा? 100 प्रतिशत। लेकिन अगर मैं देखूं, आप 100 प्रतिशत का मान निकालोगे जो कि क्रय मूल्य देगा। अगर हम सीधा जो पूछ रहा है आपको विक्रय मूल्य 20 प्रतिशत लाभ के लिए, तो सीधा 120 प्रतिशत ही निकाल लेते हैं। तो ये एक का मान है तो 120 का मान क्या होगा? गुणा कर लेते हैं 120। ठीक है, यहाँ तक कैंसिल होने के लिए कुछ है तो हम कर सकते हैं। ये जा रहा है कितना? 24 बार। तो 240 का 24 से आप मल्टीप्लीकेशन करोगे तो मैं देख सकता हूँ 24 इंटू ट्वेंटी फोर कितना? 576 हो गया, और जीरो लगा हुआ है तो 5760 रुपए हमारा आंसर हो जाएगा, जो कि हमारा पहला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट 126 के बारे में। क्या कह रहा है 126, देखिए एक दुकानदार किसी पेन को 12 प्रतिशत लाभ पर बेचता है, यदि उसने तीन रुपए अधिक दर करके बेचा होता तो 18 प्रतिशत का लाभ होता। इस पेन पर 28 प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए कितना विक्रय मूल्य रखा जाएगा? देख सकते हैं 12 प्रतिशत लाभ पर बेचता है, यदि उसने तीन रुपए अधिक दर पर बेचा होता तो 18 प्रतिशत का लाभ होता। 12 प्रतिशत का लाभ मतलब 112 प्रतिशत में बेच रहा है। यदि उसने तीन रुपए अधिक में बेचा होता तो लाभ 18 प्रतिशत का हो जाता, इसका मतलब 118 प्रतिशत में बेचता।
तो यहां से यहां मैं देख सकता हूं प्रतिशत में वृद्धि कितनी हुई है, छह प्रतिशत की। क्यों हुई? क्योंकि तीन रुपए बढ़ गए, तो छह प्रतिशत तीन रुपए के बराबर, तो एक प्रतिशत का मान एक ही नियम से किसके बराबर, एक प्रतिशत है तो छह कहां चला गया नीचे, एक प्रतिशत का मान आया। हमें क्या पूछ रहा है, अट्ठाईस प्रतिशत का लाभ प्राप्त करना है तो कितने में बेचा जाएगा। अट्ठाईस प्रतिशत का लाभ, इसका मतलब एक सौ अट्ठाईस प्रतिशत, तो एक का मान इतना है तो एक सौ अट्ठाईस का मान कितना होगा, एक सौ अट्ठाईस से कर लेते हैं गुणा, ठीक है। तो आंसर आ रहा है आपका सीधा सीधा कितना आ गया, सिक्सटी फोर रुपीज, जो कि मैं देख सकता हूं तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं वन ट्वेंटी सेवन के बारे में। क्या कह रहा है एक सौ सत्ताईस, देखिए ए ने एक रेडियो खरीदा और इसकी मरम्मत पर कितने एक सौ दस रुपए खर्च किए, ठीक है। फिर ये ए ने यह रेडियो बी को बीस प्रतिशत लाभ पर बेचा, बी ने सी को दस प्रतिशत हानि पर बेचा और सी ने दस प्रतिशत लाभ पर एक हजार एक सौ अट्ठासी रुपए में बेच दिया। ए ने रेडियो कितने में खरीदा था ये पूछ रहा है, क्रय मूल्य नहीं पूछ रहा है, ठीक है। तो माना ए ने रेडियो कितने में खरीदा, वाई रुपए में खरीदा ए ने, तो क्या रेडियो का क्रय मूल्य वाई रुपए हो गया क्या? नहीं, एक सौ दस रुपए मरम्मत के भी तो खर्च हुए हैं, तो क्या हो गया रेडियो का क्रय मूल्य जितने में खरीदा और उस पर एक सौ दस रुपए जो खर्च हुए वो मिलाकर। अब ये ए को इतने में रेडियो पड़ा, फिर ए ने बी को बेचा है बीस प्रतिशत के लाभ पर, मतलब इसके एक सौ बीस प्रतिशत पर बेचेगा। फिर बी ने आगे सी को बेचा है दस प्रतिशत की हानि पर, मतलब इसके नब्बे प्रतिशत पर बेचेगा। फिर सी ने क्या किया, दस प्रतिशत लाभ कमाया, इसका मतलब इसके एक सौ दस प्रतिशत पर बेचा, और बेचा फाइनली लास्ट वाले को, व्यक्ति को कितने में, एक हजार एक सौ अट्ठासी रुपए। तो सबसे लास्ट वाला जो खरीदार है उसके लिए जो क्रय मूल्य है ये आ गया, क्योंकि ये वैल्यू अपने आप में सौ प्रतिशत रही होगी, उसका एक सौ बीस प्रतिशत, फिर ये वैल्यू अपने आप में सौ प्रतिशत रही होगी उसका नब्बे, फिर ये वैल्यू अपने आप में सौ प्रतिशत रही होगी उसका एक सौ दस। सिर्फ और सिर्फ वाई का मान निकालना है, जो कि हम निकाल लेते हैं। तो देखिएगा क्या मान होगा वाई का। कैंसिल होने के लिए अगर देखें तो ये दो जीरो ये तीन है, तो ये एक दो और ये तीन हो गए, ठीक है। फिर ग्यारह से अगर इसको देखूं तो ये जाएगा एक सौ आठ, एक बार गया आठ बार गया जीरो लग जाएगा, पूरा पूरा जा रहा है इसलिए बारह का नौ से गुणा होता है एक सौ आठ, एक सौ आठ से एक सौ आठ पूरा ही चला गया। फिर और कुछ रह रहा है क्या? नहीं। चलिए तो फिर ले लेते हैं आगे इसको। Y प्लस कितना, ये एक सौ दस, ये कितना आपके पास सौ और दस का गुणा उधर हो गया कितना एक हजार। तो y का मान निकाल सकते हैं, हजार में से एक सौ दस कम करना है तो हजार में से आप एक सौ दस कम करोगे तो आठ सौ नब्बे रुपये आ जाएगा।
ठीक है, तो कितने में खरीदा था? आठ सौ नब्बे रुपए में खरीदा था। चलिए ये था 127। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 128 के बारे में। क्या कह रहा है 128वां देखिए, आशीष ने 120 कुर्सियां 440 रुपए प्रति कुर्सी की दर से खरीदी है। इनमें से 30 कुर्सियां 60 रुपए प्रति कुर्सी लाभ पर, 75 कुर्सियां 80 रुपए प्रति कुर्सी लाभ पर तथा शेष कुर्सियां 36 रुपए प्रति कुर्सी हानि पर बेच दी, तो प्रति कुर्सी औसत लाभ क्या है ये बताइए। बता सकते हैं, बस थोड़ा सा कैलकुलेटिव है। तो पहले तो हम देखते हैं क्रय मूल्य, कॉस्ट प्राइस क्या होगा। क्रय मूल्य देखिए 120 कुर्सियां हैं, 440 हर एक कुर्सी की रेट है, तो 120 का 440 से हम कर लेते हैं गुणा, तो ये 44 है, ये 12 है, 4 का 2 से कितना 8, 4 का 2 से 8 और 4 12, 4 का 1 से 4 और ये 5, तो ये आ गया कितना 5280 रुपए आ गया क्रय मूल्य। ठीक है, चलिए बेचने का हिसाब क्या है, 30 कुर्सियां 60 रुपए प्रति कुर्सी लाभ पर बेची है। देखिएगा विक्रय मूल्य जो है उसके बारे में अब हम बात करेंगे। 30 कुर्सियां हैं, 60 रुपए प्रति कुर्सी लाभ पर बेची है, तो पहली 30 कुर्सियां हैं, 60 रुपए हर कुर्सी पर लाभ कमाया है। हर कुर्सी है कितने की, 440 रुपए की, 60 रुपए कमाया, इसका मतलब हर एक कुर्सी को कितने में बेचा, 500 रुपए में। तो 30 कुर्सियों को कितने में बेच दिया, 500 से गुणा कर लेते हैं, कितना आ रहा है ये, 120 था, 440, डबल जीरो लगेगा, एक जीरो और लगना है यहाँ पे। चलिए ये आ गया कितना, 15,000 रुपए। ठीक है, यहाँ तक। चलिए फिर आगे देखते हैं। फिर कह रहा है 75 जो चेयर है, 75 कुर्सियां जो है उनका क्या हिसाब बता रहा है आपको, हर एक कुर्सी को 80 रुपए के लाभ पर बेचा। तो हर एक कुर्सी है कितने की, 440 की, तो हर एक 440 पर 80 का फायदा लेगा, तो इसका मतलब बेचेगा कितने में, 520 रुपए में। ठीक है, तो ये बेच रहा आपके 520 रुपए। तो कुल मिलाकर कितने रुपए आएंगे इनसे गुणा करके देख लेते। पांच का दो से दस, पच्चीस और सात का दो से कितना, चौदह, तो पच्चीस और ये चौदह और ये एक तरह से एक ले लेंगे तो कितना हो गया पंद्रह, तो पच्चीस और पंद्रह हो गया हमारे सामने कितना, चालीस। फिर सात का पांच से पैंतीस और चार कितना, ये हो गया आपके पास उनचालीस, थर्टी नाइन।
जीरो है क्या, बिल्कुल, और इधर से एक और जीरो आएगा तो ये आ गया उनचालीस हजार। ठीक है, यहां तक। फिर कह रहा है बची हुई शेष कुर्सियां, तो टोटल कुर्सियां कितनी है हमारे पास, 120। 120 में से 75 और 30 अगर हम देखें तो कितनी बिक चुकी है, 105 बिक चुकी है। बची कितनी है, 15। चलिए बची हुई कुर्सियां लेते हैं 15। उनको बेचने का हिसाब क्या बता रहा है, छत्तीस रुपए प्रति कुर्सी हानि पर बेच रहा है, तो छत्तीस रुपए की हानि हो रही है। तो आप देख सकते हैं 440 रुपए क्रय मूल्य है हर एक कुर्सी का। इस पर आपको अगर छत्तीस रुपए की हानि देखनी है तो आप क्या देखोगे, 404 रुपए। ठीक है, 404 रुपए आप देखोगे हर कुर्सी को बेचा जा रहा है। तो इसका मतलब पंद्रह इंटू चार सौ चार, इससे यहाँ का विक्रय मूल्य टोटल कितना है वो निकल के आएगा। मल्टीप्लीकेशन करते हैं इसका, 404 और ये कितना है 15, पाँच का चार से 20, फिर ये 2 और ये कितना 20, ये 4 0 4, ये 0, ये 6, ये और ये कितना 6 आएगा। तो ये लेते हैं हमारे पास 6। चलिए 6060। अब आपको कह रहा है हर एक कुर्सी पर औसत लाभ कितना ये हमें बताना है। तो पहले तो हम देखते हैं कि टोटल हमारी जो सेलिंग प्राइस आई है, टोटल जो विक्रय मूल्य आया है वो कितना, टोटल एसपी सेलिंग प्राइस कितना है। टोटल करते हैं इनका, सिंपल है, कितना होगा ये 0, फिर ये कितना हो गया 6, फिर ये कितना हो गया 0 हो गया, ये हो गया आपके कितना 6, फिर थर्ड वाला है तो ये कितना हो गया 0, फिर ये हो गया 9 और 5 कितना 14 और 6 कितना 20, फिर 2 गया तो ये 3, और ये हम देखें कितना 3 6। आगे आपके सामने बावन हजार आठ सौ रुपये टोटल कॉस्ट प्राइस था और साठ हजार साठ रुपये हमारा टोटल क्या आ चुका है, सेलिंग प्राइस आ चुका है। तो कितने का प्रॉफिट है वो देखते हैं पहले, तो कम करते हैं इसमें से, तो बावन हजार आठ सौ है तो दो सौ करेंगे तो ये हो गया कितना आपका तिरपन, और ये फिर सात करेंगे तो ये हो गया कितना सात हजार दो सौ साठ, और उसमें ये करना है तो सात हजार दो सौ साठ रुपये का हम कह सकते हैं क्या है, प्रॉफिट है। सात हजार दो सौ साठ रुपये का हमारा टोटल प्रॉफिट है, जो कि कितनी कुर्सियों के लिए, 120 कुर्सियों के लिए, तो हर एक कुर्सी के लिए पूछ रहा है तो 120 से हम इसका भाग दे देंगे। ठीक है।
अब देख लेते हैं सिंपल सा कितना आना है, seven two six upon twelve, तो सीधा सीधा छः बार तो जा ही रहा है, फिर कितना बच रहा है, छः पॉइंट लगेगा, साठ होगा तो कितनी बार जाएगा, पाँच बार, तो इसका मतलब sixty point five zero second option हमारा बिल्कुल सही होगा। तो हर एक कुर्सी के लिए जो प्रॉफिट होना है वो कितना है, सिक्सटी पॉइंट फाइव जीरो का। चलिए ये था हमारा क्वेश्चन 128। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 129 के बारे में। क्या कह रहा है एक सौ उनतीस, देखिएगा एक सौ उनतीस आपको कह रहा है हरी ने दो साइकिलों में से प्रत्येक को उन्नीस सौ अस्सी रुपए में बेचकर एक पर दस प्रतिशत की हानि तथा दूसरी पर दस प्रतिशत का लाभ कमाया। तो बताइए दोनों साइकिलों का जो क्रय मूल्य है, कॉस्ट प्राइस है, उसमें डिफरेंस पूछ रहा है, दोनों साइकिलों का कुल क्रय मूल्य। चलिए डिफरेंस नहीं टोटल पूछ रहा है, निकाल सकते हैं कैसे, देखिएगा। हर एक को उन्नीस सौ अस्सी रुपए में बेचा है तो हर एक साइकिल का सेलिंग प्राइस हमारे पास है कितना, उन्नीस सौ अस्सी। एक पर हो रहा है दस प्रतिशत की हानि, तो इसका मतलब फर्स्ट वाली जो साइकिल है दस प्रतिशत हानि मतलब नब्बे प्रतिशत पर बेची थी, और रुपए में कितने पर बेची, उन्नीस सौ अस्सी में। एक का मान क्या होगा, उन्नीस सौ अस्सी बटा नब्बे, लेकिन हमें एक प्रतिशत नहीं उसका कॉस्ट प्राइस निकालना है, सौ का मान निकालना है, तो गुणा में कर लेंगे हम सौ। ये कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल कर लिया, कैंसिल हो गया। अब इसको काट लेते हैं तो नौ से ये चला गया कितना, दो, फिर ये अठारह हुआ, फिर से दो, और ये जीरो है ही है, तो हमारे पास आ गया डबल टू डबल जीरो, बाईस सौ रुपये पहली वाली जो साइकिल है उसका क्या क्रय मूल्य। चलिए बात करते हैं आगे दूसरी वाली के लिए। दूसरी को दस प्रतिशत लाभ पर बेचा है, इसका मतलब दूसरी वाली को एक सौ दस प्रतिशत पर बेचा है, और रुपए में कितने पर बेचा है, उन्नीस सौ अस्सी रुपए में। एक प्रतिशत का मान निकाल सकते हैं यूनिटी मेथड एक एक नियम से, तो ये एक सौ दस कहाँ चला गया, नीचे। एक का मान नहीं, हमें उसका कॉस्ट प्राइस चाहिए, मतलब उसका क्रय मूल्य चाहिए, मतलब सौ प्रतिशत का मान चाहिए, तो गुणा में कर लेंगे कितना, सौ। ये कैंसिल हो रहा है और कुछ कैंसिल हो रहा है तो ये गया कितनी बार, एक बार, कितना रहा तो अब गया आठ बार, तो ये जीरो है ही है, तो ये अठारह सौ रुपये आ गया। आपको क्या पूछा था, दोनों साइकिलों का टोटल कॉस्ट प्राइस क्या होगा, तो ये रहा आपके सामने, ये कितना है बाईस सौ, वो कितना अठारह सौ, आठ सौ आया तो कितना हो गया ये आपके पास तेईस सौ, और वो एक और हजार आ जाएगा, तो आपके पास कितना हो गया तीन, और ये चार हजार। इसका मतलब ऑप्शन कौन सा सही है आपका, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन थर्टी के बारे में, एक सौ तीस के बारे में।
क्या कह रहा है 130 देखिए, रवि ने दो रेडियो बत्तीस सौ रुपए में खरीदे, दोनों का टोटल कॉस्ट प्राइस है बत्तीस सौ। उसने एक रेडियो 25 प्रतिशत लाभ, दूसरे को 25 प्रतिशत हानि पर बेच दिया। यदि दोनों के विक्रय मूल्य समान हो, सेलिंग प्राइस सिमिलर है, तो बताइए प्रत्येक का विक्रय मूल्य क्या होगा। बता सकते हैं, दोनों में से किसी एक का बता दीजिए, वो प्रत्येक का ही हुआ क्योंकि दोनों के बराबर है सेलिंग प्राइस, इसलिए। चलिए कॉस्ट प्राइस आपको दे रखा है कितना, बत्तीस सौ रुपए। तो पहले का P1 दूसरे का P2 हम मान सकते हैं कॉस्ट प्राइस, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पहले पर 25 प्रतिशत का लाभ, इसका मतलब P1 का 25 परसेंट प्रॉफिट बोल रहा है, तो P1 के 125 परसेंट पर इसको बेचेंगे, इसका सेलिंग प्राइस आएगा, क्योंकि P1 फर्स्ट वाले का हमने कॉस्ट प्राइस लिया है। दूसरे पर 25 प्रतिशत की हानि हो रही है, तो सेकंड वाले का जो कॉस्ट प्राइस है वो P2 मान लिया, 25 प्रतिशत की हानि मतलब इसके 75 प्रतिशत पर हम बेचेंगे। तो ये आया पहले का और वो आया दूसरे का सेलिंग प्राइस, विक्रय मूल्य जो कि प्रश्न के अनुसार क्या है, बराबर है। ये कैंसिल, ये गया तीन और ये गया पांच। तो हम यहां से P1 और P2 मतलब फर्स्ट वाले का कॉस्ट प्राइस और सेकंड वाले का जो कॉस्ट प्राइस है उसका रेशियो ले सकते हैं, थ्री रेस टू फाइव आ रहा है। आपको टोटल दे रखा है कितना, बत्तीस सौ रुपए, तो हम यहाँ पर टोटल देख सकते हैं कितना है, बत्तीस सौ। तो नीचे अनुपातों का टोटल कितना, आठ। इसके बारे में बात करनी है आपको, तो वैसे तो विक्रय मूल्य पूछ रहा है, पर कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि किसी एक का क्रय मूल्य निकाल लेंगे तो उसके लिए विक्रय मूल्य भी फिर आ जाएगा। तो हम निकाल लेते हैं क्रय मूल्य फर्स्ट वाले का, तो उसका रेशियो लेते हैं तीन, ये गया कितना चार, तो बारह सौ रुपए आया उसका क्रय मूल्य, मतलब P1 का मान आया आपके पास। लेकिन हमें तो विक्रय मूल्य चाहिए था, तो हम देख सकते हैं पहले वाले को बेचने पर 25 प्रतिशत का लाभ होता है, तो 1200 पर आप 25 प्रतिशत कमा रहे हो तो कितने में बेच रहे हो वही आपको निकालना है। तो इसका मतलब 1200 का आप निकाल लोगे कितना, 125 प्रतिशत। चलिए कैंसिल होने के लिए तो ये है, कैंसिल हो गया, ठीक है। फिर या फिर ऐसे भी कर सकते हो, ये गया चार, ये गया पाँच, चार से ये गया और पाँच का तीन से पंद्रह सौ रुपये, तो फिफ्टीन हंड्रेड हमारा कॉस्ट सेलिंग प्राइस होगा फर्स्ट वाले का। सेकंड वाले का भी फिफ्टीन हंड्रेड ही होगा क्योंकि क्वेश्चन बोल रहा है दोनों का सेलिंग प्राइस जो है वो एक समान है, अगर आप निकालोगे तो भी वही आना है। तो ऑप्शन में पंद्रह सौ जो मैं देखूं तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 130। बात करते हैं 131 के बारे में, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 131 देखिएगा।
यदि किसी सामान के तीन बटा चार भाग को सोलह प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है, एक बटा छह भाग को अठारह प्रतिशत लाभ पर व शेष को साठ प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है, यदि कुल प्राप्त लाभ जो आपको दे रखा सिक्सटी सेवन रुपीज का है तो बताइए उस सामान का क्रय मूल्य कितने रुपए होगा। जैसा कि मैंने आपको बता रखा है, जब कभी भी किसी भी एक वस्तु के कुछ टुकड़े करके या कुछ क्वांटिटी में, कुछ मात्रा में हमारे पास किसी भी तरह का कोई सामान है, उसको कुछ भागों में, कुछ टुकड़ों में बांटकर अगर हम बेचते हैं तो उस पर होने वाले परसेंटेज प्रॉफिट, परसेंटेज लॉस को हम देखें और उस पूरे सामान पर ओवरऑल कितने प्रतिशत का लाभ, कितने प्रतिशत की हानि होती है, अगर ये हम चेक करें तो वो तरीका क्या रहता है। देखिए तीन बटा चार भाग है, उसको सोलह प्रतिशत तो सोलह लिख लिया, ये गया चार बार चार का तीन से गुणा बारह, बारह प्रतिशत। अब ये लाभ है या हानि, प्लस में है तो लाभ और माइनस में है तो हानि। फिर कह रहा है एक बटा छह भाग को, ये लीजिए एक बटा छह भाग, अठारह प्रतिशत कह रहा है, ये गया तीन बार, ये आया तीन प्रतिशत, अठारह प्रतिशत लाभ था तो ये तीन भी प्लस का रहेगा। फिर कह रहा है शेष को साठ प्रतिशत के लाभ पर, तो शेष कितना, रिमेनिंग कितना रह गया, थ्री बाई फोर हो गया, वन बाई सिक्स हो गया, तो टोटल हो कितना गया, three by four plus one by six. LCM कितना, बारह, चार से बारह तीन, तीन का तीन से नौ, छह से बारह दो, दो का एक से दो, नौ और दो कितना ग्यारह, तो ग्यारह बटा बारह टोटल अभी तक वो सामान बिक चुका है। तो रिमेनिंग कितना रह गया, एक सामान था, एक में से ग्यारह बटा बारह कम कर लूंगा तो एक बटा बारह आ जाएगा, तो रिमेनिंग रह गया वन बाई ट्वेल्व। उसका है साठ प्रतिशत, ये गया पांच बार, तो ये आएगा क्या, पांच प्रतिशत प्रॉफिट है या लॉस, साठ प्रतिशत का आपको क्या बोल रहा है, लाभ कह रहा है, तो ये पांच प्लस का आएगा जो कि लाभ को बताएगा। चलिए, तो इस तरह से पूरी वस्तु बिक गई, तीन बटा चार, एक बटा छह और एक बटा बारह, तो पूरी वस्तु आ चुकी है, एक हो गई पूरी। तो टोटल फाइनली इस पर क्या हो रहा है, इनकी टोटल कर लीजिए, बारह और तीन पंद्रह और पांच कितना, बीस प्रतिशत। तो बीस प्रतिशत क्या है, लाभ या हानि, प्लस का आ रहा है तो बीस प्रतिशत का क्या है, लाभ है। क्वेश्चन में तो ये कह रहा है कि उसको प्रॉफिट हो रहा है टोटल कितना, सिक्सटी सेवन रुपीज का, और यहां से हमें प्रॉफिट पता चल रहा है परसेंटेज में, तो मैं कह सकता हूं ट्वेंटी परसेंट जो है वो सिक्सटी सेवन रुपीज के क्या हो गया, इक्वल। तो हम लिख सकते हैं ट्वेंटी परसेंट सिक्सटी सेवन रुपीज के इक्वल है, तो एक एक नियम यूनिटी मेथड से एक प्रतिशत का मान कितना होगा, sixty seven upon two zero twenty. लेकिन हमें वन परसेंट की वैल्यू नहीं, हमें उसका क्रय मूल्य कॉस्ट प्राइस चाहिए, और क्रय मूल्य प्रतिशत में कितना होता है, सौ, तो ये तो एक का मान है, तो सौ का मान कितना होगा, सौ से गुणा कर लेते हैं। ये कैंसिल कर रहा है पांच बार, बस इसका इससे गुणा करना है, तो कितना हो जाएगा, छह का पांच से कितना तीस, तो तीन सौ ये हो गया, सात का पांच से कितना पैंतीस, तो आंसर आ जाएगा तीन सौ पैंतीस रुपए।
जो कि सेकंड ऑप्शन हमें दिख रहा है बिल्कुल सही होगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 132 की हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.